Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज बनाने वाले हैं afgani salwar. तो मैंने ये 2.5 मीटर क्रेप फैब्रिक ले लिया है। इसको मैं पहले लंबाई में और उसके बाद चौड़ाई में यहाँ पे इस तरह से फोल्ड कर लेती हूँ। जो फोल्ड साइड है वो मैंने अपनी तरफ रखी है और ओपन साइड दूसरी तरफ रखी है। तो इस तरह से देखिए मेरी जो लंबाई है रेडी वो 38 इंच है और सिक्स इंच के ऊपर बेल्ट लगाएंगे तो सिक्स इंच इंची टेप को मैं ऊपर की तरफ बाहर निकाल लूँगी और उसके बाद फैब्रिक पर हम 38 इंच मार्क करेंगे जो भी हमारी तैयार लंबाई है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ 38 इंच पे मैंने मार्किंग कर ली है, ये हमारी तैयार लंबाई होगी। और इसके बाद हम यहाँ स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। आपको जो है जितनी भी आपकी रेडी लेंथ है उतने पर ही मार्किंग करनी है, इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए ऐड नहीं करना है आपको। अभी चलते हैं क्रोच लाइन की तरफ, यानी कि आसन हमारा ये जो है ये वहाँ पे नाइन इंच पे मार्किंग कर रही हूँ क्योंकि ऊपर सिक्स इंच की बेल्ट तैयार हो जाएगी और यहाँ पर सिक्स नाइन इंच लिया है तो हमने एट इंच आसन यहाँ पे रेडी हो जाएगा, तो टोटल हमारा फोर्टीन इंच हो जाएगा। तो उसके बाद मैंने टू पॉइंट फाइव इंच अंदर की तरफ मार्किंग की है, यहाँ पर हम आसन की गोलाई बनाएंगे। अभी देखिए चलते हैं मोहरी की तरफ, यानी कि हमें कितना चौड़ा अपना poncha तैयार रखना है जो कि हमारे पैर में आसानी से आ जाए। तो मैं सिक्स इंच पर यहाँ मार्किंग कर रही हूँ पोंचे के लिए। उसके बाद टेन इंच एक्स्ट्रा लेंगे प्लेट्स डालने के लिए। यहाँ पे हमारी जो भी है प्लेट्स डलेंगी, गैदरिंग्स बनेंगी, यानी कि जितना आपको खुला पसंद है उतना आप रख सकते हैं। आप ये कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा हैवी नहीं चाहिए है नीचे से तो आप सिक्स सेवन एट के लगभग रख सकते हैं और टेन से ज़्यादा भी रख सकते हैं, ट्वेल्व इंच के लगभग भी यहाँ पर अगर ज़्यादा खुला बनाना है तो वो भी रख सकते हैं आप, अपनी चॉइस है आपकी। उसके बाद जो है इस तरह से इस लाइन को हम ड्रॉ कर लेंगे यहाँ पे सीधा स्ट्रेट। अभी क्या करना है, यहाँ सिंपल सा फॉर्मूला है, जितना भी आपको पोचे की आपको चौड़ाई रखनी है, यानी कि वन इंच की पट्टी आपको लगानी है पोचे के लिए या टू इंच की, उसी हिसाब से यहाँ पर आपको लंबाई में से उसको कम करना है। तो मुझे जो है यहाँ पर टू पॉइंट फाइव इंच की पोंचे की पट्टी यहाँ पर लगानी है, तो मैं टू इंच माइनस करूँगी यहाँ पर क्योंकि आधा इंच नीचे की तरफ सिलाई में जाएगा। उसके बाद जो भी मार्किंग हमारी हुई है उस पर से हम कट कर लेंगे। तो सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं जो है आसन की गोलाई देना पहले भूल गई थी, तो इसके बाद मैं अब यहाँ पे मार्किंग करके और इसकी कट कर रही हूँ इसको। तो हमारी सलवार की जो है कटिंग हो चुकी है, ये बिल्कुल ईजी है, इसमें कोई भी आ, मुश्किल नहीं है, आप इजीली बना लोगे अगर बिगनर भी हो तो। अभी करते हैं हम जो एक्स्ट्रा हमारा फैब्रिक बचा है दूसरी साइड से, उसमें से हम अपनी बेल्ट कट कर लेते हैं। यहाँ पर सिक्स इंच चौड़ाई हमें बेल्ट की रेडी रखनी है, तो मैंने इसको नाइन इंच इसकी चौड़ाई कट की है क्योंकि ऊपर हम इलास्टिक डालेंगे एक इंच की। देखिए अब जो है मैं अपने इसको फैब्रिक को इस तरह से खोल के आपको दिखाती हूँ। पहले सबसे पहले हमें आसन पर यहाँ पे स्टिच करना है, दोनों ही आसन को इस तरह से हम यहाँ पे जॉइंट कर लेंगे।
देखिए मैंने आसन की जो है सिलाई लगा ली है, यहाँ पे दोनों ही तरफ डबल सिलाई लगाई है। अब हम इसको इस तरह से सेट करेंगे। देखिए इस तरह से इसको खोल लेंगे और अभी यहाँ पर बिछा लेंगे इसको। जो बेल्ट थी हमारी उस पर भी मैंने दोनों ही तरफ से सिलाई लगा के उसको अटैच कर लिया है। अभी दोनों ही सिलाइयाँ जो हमारी आमने सामने रखेंगे, सलवार की भी और बेल्ट की भी। इस तरह से दोनों ही सिलाइयों को पकड़ते हुए यहाँ पर हम दो चुन्नटे, दो प्लेट्स डालेंगे बड़े वाली, जैसे हम अपनी नॉर्मल पटियाला सलवार में डालते हैं। बैक की तरफ, पीछे की तरफ जो है बड़ी प्लेट्स डालेंगे और आगे की तरफ छोटी प्लेट्स डाल के इस तरह से इसको रेडी कर लेंगे। फ्रेंड्स, जो इसका घेर होता है वो पटियाला सलवार से कम होता है, तो यहाँ पे आपकी कुछ ही थोड़ी बहुत ही प्लेट्स आएंगी। तो ऊपर की तरफ मैंने इलास्टिक डाल के इसको रेडी कर लिया है। अब बचा है नीचे वाला पार्ट, तो नीचे वाले पार्ट में कुछ इस तरह से हम यहाँ पे छोटी छोटी सी प्लेट्स डाल लेंगे और प्लेट्स डालने के बाद जो है हम नीचे की तरफ अपने पोचे की पट्टी रेडी कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैं आपको प्लेट्स डाल के दिखा रही हूँ। यहाँ पर हमारी प्लेट्स जो है बिल्कुल इक्वल होनी चाहिए, छोटी बड़ी ना हो। आप किसी चीज़ की हेल्प भी ले सकते हैं। मैं यहाँ कटर की हेल्प से यहाँ पर इक्वल प्लेट्स बना रही हूँ। तो इस तरह से पूरे ही फैब्रिक में हम छोटी छोटी प्लेट्स डाल के रेडी कर लेंगे और उसके बाद हम अपने फैब्रिक को नाप लेंगे कि वो जो हमें जितना चाहिए नीचे की तरफ से उतना आया है या नहीं। तो जो है प्लेट्स डाल के हमारा फोर्टीन या फिफ्टीन इंच यहाँ पे आ जाना चाहिए फैब्रिक, क्योंकि जितना हमें पोचा तैयार करना है उससे एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए भी हमें चाहिए है। तो देखिए फिफ्टीन इंच ये आया है, तो ये बिल्कुल ठीक है। एक पैर में प्लेस डालने के बाद अब दूसरे पैर में भी यहाँ पे प्लेस डाल के आपको दिखाती हूँ। तो देखिए अभी मैं दूसरी तरफ भी यहाँ पे दोनों ही पैरों को मैंने प्लेस डाल के रेडी कर लिया है। अभी आती है पोचा पट्टी की, तो हमें हम अपना पोचा बना करके रेडी करते हैं। तो आप चाहे तो सिंपल भी नीचे रख सकते हैं, बिल्कुल प्लेन, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सिंपल सा और यूनिक सा डिज़ाइन बनाने वाली हूँ गोटा लगा करके और धागे से। तो जो हमें पोचे की तैयार चाहिए है चौड़ाई, उसी हिसाब से यहाँ पे मैंने पेस्टिंग ली है और फैब्रिक पे उसको पेस्ट कर लिया है। 2.5 इंच की चौड़ाई है और 15 इंच की लंबाई है। तो ये दोनों ही पैरों के लिए मैंने एक साथ इसको रेडी कर लिया है। अभी एक पट्टी को हम हटा देंगे और दूसरी को ले लेंगे और अभी जो गोटा लगाना स्टार्ट करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। आप मुझे instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी instagram की आईडी मेंशन कर दूंगी, तो वहाँ पर भी आप ज़रूर जाके चेक करें। तो देखिए इस तरह से मैं गोटा लेस जो हमारी है उससे तीन स्ट्रेट लाइनें यहाँ पे अटैच कर ली हैं गोटा लगा करके, और मैंने डबल सिलाई लगाई है गोटे के दोनों ही किनारों पे लगाई है, क्योंकि धुल जा कपड़े को वॉश करते हैं तो कई बार ये हमारा फोल्ड हो जाता है गोटा, तो दोनों ही किनारियों पर स्टिच लगाएं, इससे अच्छी फिनिशिंग आएगी। इसके बाद देखिए मैंने ये धागा ले लिया है ऑरेंज कलर का और ये मैंने तीन रील जो है एक साथ ली है और धागे को तीन बार इकट्ठा करके इस तरह से अपनी बॉबिन में लपेट लिया है उसको। अब इसको नीचे हम फिट कर लेंगे मशीन में और सिलाइयाँ लगाना शुरू करेंगे।
आप चाहे तो ये डिज़ाइन आप अपने स्लीव्स में भी बना सकते हैं और कमीज़ के घेरे में भी बना सकते हैं। बहुत ही प्यारा लगेगा ये डिज़ाइन, बिल्कुल सिंपल और सोबर सा है। तो देखिए अभी मैंने इसको पट्टी को जो है उल्टा कर लिया है क्योंकि हमारा जो डबल ट्रिपल धागा है वो नीचे की तरफ है। जो हमने गोटा लगाया है उसके बीच में जो खाली जगह है जो उसको हम फिल करेंगे यहाँ पर सिलाइयाँ लगा करके। तो एक एक ही सिलाई यहाँ पर मैं लगा रही हूँ। देखिए आप अभी जो मैं इसको दिखाती हूँ आपको किस तरह से इसका लुक आया है। देखिए इस तरह से नीचे से इस दिखाई दे रही है ये। अभी मैंने यहाँ पे दोनों ही खाली जगह को फिल कर लिया है और एक एक सिलाई ऊपर और नीचे भी लगाई है, यानी टोटल चार सिलाइयाँ यहाँ धागे की हो गई है और तीन बार गोटा अटैच किया है। तो अभी सेम मेजरमेंट की एक और पट्टी ले लेंगे यहाँ पर और दोनों को ही इस तरह से आमने सामने रखते हुए बुकरम के बिल्कुल पास पास यहाँ पे सिलाई लगानी है। फ्रेंड्स, afgani salwar के पोंचे की और भी काफ़ी सारी वीडियोज़ मैंने चैनल पर अपलोड की हुई है, आप जाके चेक कर सकते हैं। ये देखिए हमारी सिलाई जो है कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद हम ये पट्टी को इस तरह से टर्न करेंगे और अभी इसको इस तरह से मोड़ते हुए यहाँ किनारे पर एक सिलाई लगा लेंगे। हमारे पोंचे के लिए ये जो है पट्टी है बुकरम लगा करके पेस्टिंग लगा के हमने रेडी कर ली है। ये एक साइड से बंद हो गई है और दूसरी तरफ से ओपन है। तो इसके बाद हम जो हमारा फैब्रिक है यानी सलवार की एक साइड ले लेंगे और उसके ऊपर इसको अटैच कर लेंगे इस तरह से। इसके बाद इसको टर्न करते हुए यहाँ पे एक्स्ट्रा मार्जिन को अंदर की तरफ दबा करके फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड करेंगे और फिनिशिंग के साथ यहाँ एक टॉप स्टिच लगा लेंगे। फ्रेंड्स, हमारा डिज़ाइन जो है वो कंप्लीट हो चुका है बन करके और आपको अगर समझ आई है तो बना करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर कोई डाउट है तो कमेंट्स करके ज़रूर पूछिएगा। तो देखिए इस तरह से डिज़ाइन जो है कंप्लीट हो चुका है। इसी तरह से सेम हम दूसरे पे poncha भी तैयार कर लेंगे। उसके बाद बचता है हमारा सिर्फ बीच की सिलाई लगाना, यानी कि सेंटर की सिलाई लगाना बचेगा, तो वो भी मैं लगा करके आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ। सेंटर वाली सिलाई लगाने से पहले यहाँ पर पोंचे पर मैं उसकी चौड़ाई के लिए मार्किंग कर लेती हूँ। सिक्स इंच पर यहाँ पर मैंने चौक से मार्किंग कर ली है। अगर आपको बिल्कुल फिक्स नहीं चाहिए है पैर में तो थोड़ा लूज रखना चाहते हैं तो सिक्स पॉइंट फाइव इंच पर भी यहाँ पर मार्किंग लगा करके और सिलाई लगा लें। यहाँ पर डबल सिलाई ज़रूर लगाएं सेंटर में।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे afgani salwar का फाइनल लुक ये बन के रेडी हो चुकी है कम्प्लीटली। देखिए देखने में कितनी सुंदर लग रही है। आजकल इसका काफ़ी ट्रेंड है, तो आप भी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि कैसी लगी है आपको। अगर कोई डाउट है तो कमेंट्स करके ज़रूर पूछिए। तो आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।